आज का वीडियो मेरा स्पेशली उन लोगों के लिए जो डेली बेस पे कंप्यूटर में काम करते और छोटी छोटी फाइल, फ़ोटो, छोटा छोटा एक्सेल फाइल, कुछ भी mobile to PC, PC to mobile बार बार उनको ट्रांसफ़र करना होता है। तो ट्रांसफ़र करने के लिए बार बार उनको डेटा केबल यूज़ करना पड़ता है और डेटा केबल यूज़ करते करते बोर हो जाता है आदमी। मतलब में यही है कि बोर भी नहीं होता होगा, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि डेटा केबल नहीं होता है अपने पास में, पर फाइल ट्रांसफ़र हमको करना होता है, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको बहुत ही एक सिंपल वे बताऊंगा जिससे आप अपना फाइल डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हो अपने मोबाइल टू पीसी में, पीसी टू मोबाइल में, ठीक है। तो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो पहले शेयर लाइक बटन पे क्लिक कर दो और बेल आइकन को क्लिक कर दो, सब्सक्राइब क्लिक कर दो, सब कुछ कर दो जो जो आपसे हो सके, ठीक है। स्टार्ट करते। फाइल ट्रांसफ़र करने के लिए हमको मोबाइल फ़ोन में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो मोबाइल स्क्रीन पे आ जाते हैं और यहाँ पे हमको एक प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद हमको सर्च इंजन पे जाना है। सर्च इंजन पे टाइप करना है WiFi F T P server, WiFi F T P server type करने के बाद एक एप्लीकेशन आपके सामने खुल जाएगा। उसको आप पहले इंस्टॉल कर लो। मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखा है, इसलिए यहाँ पे ओपन का सिंबल आ रहा है, तो यहाँ पे मैं ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद आपका ये एप्लीकेशन ऑन हो जाएगा और यहाँ पे दो बटन आपको दिख रहा है, एक स्टार्ट बटन का, एक गेट प्रो वर्जन। तो हमको प्रो वर्जन अभी नहीं चाहिए, हम स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। स्टार्ट बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पे एक क्यू आर कोड ओपन हो गया है और ऊपर हमारा जो भी सर्वर है, यू आर एल है, वो ओपन हो चुका है। तो हमको सिर्फ काम है server यू आर एल का, यहाँ पे जो लिखा है F T P one nine two, इसको हमको एक जगह पे नोट कर लेना है, ठीक है। नोट करने के बाद हम लोग आ जाते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। कंप्यूटर स्क्रीन पे हमको ओपन करना है this PC. This PC को हम लोग ओपन कर लेंगे और यहाँ पे जो सर्च का ऑप्शन है वहाँ पे हमको अपना server U R L paste कर देना है। पेस्ट करने के बाद एंटर करेंगे। एंटर करते ही हमारा जो भी मोबाइल का फोल्डर्स है वो सारे यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। ये सारे मेरे मोबाइल फ़ोन के फोल्डर्स है, ये ओपन हो चुका है। और यहाँ पे जैसे कि अभी मैं आपको फ़ाइल ट्रांसफ़र करके बताता हूँ, ये है माई ट्रेडिंग स्ट्रेटजी। इस फोल्डर को मैं अपने फ़ोन में डालूँगा, तो यहाँ से मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे कॉपिंग होना चालू हो गया है और कुछ ही समय में ये कॉपी हो जाएगा और मेरे मोबाइल फ़ोन में ये फोल्डर चला जाएगा। तो वेट करते हैं थोड़ा।
तो ये डन हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हो माई ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी का फोल्डर मेरे मोबाइल फ़ोन में चला गया। ऐसे ही आप अगर मोबाइल फ़ोन से लैपटॉप में डालना चाहते हो तो यहाँ से भी ड्रैग एंड ड्रॉप करके डाल सकते हो। जैसे इसको मैं इसमें से इसमें डाल देता हूँ, ये भी कॉपी होना चालू हो गया है। तो ये भी कुछ ही समय में कॉपी हो जाएगा और मेरे मोबाइल फ़ोन से डेटा वहाँ पे चला जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आ गया। मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि मुझे नहीं चाहिए। और मैं अभी आपको मोबाइल फ़ोन में दिखा देता हूँ वो फोल्डर आ चुका है। मोबाइल फ़ोन में मैं आपको फाइल मैनेजर में आपको दिखा देता हूँ, वो फोल्डर हमारे फ़ोन में आ चुका है। फाइल मैनेजर ओपन करेंगे, अपना स्टोरेज ओपन करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो पहला ही जो फोल्डर है हमारा माई ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, तो जो भी आपको फाइल ट्रांसफ़र करना है आप इजीली बिना डेटा केबल के इस तरीके से आप फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ठीक है, सारा काम हमारा हो जाने के बाद वापस से आपको वही फोल्डर ओपन करना है जो फोल्डर हमने इंस्टॉल किया था, और यहाँ पे जो हमने स्टार्ट किया था उसको सिंपली स्टॉप कर देना है। स्टॉप करते ही हमारा जो भी फाइल ट्रांसफ़र हो रहा था वो जो भी प्रोसेस था वो बंद हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे मैंने स्टॉप कर दिया है और जो भी मेरा फ़ोन का फोल्डर सब मेरे पीसी में दिख रहा था वो सब गायब हो जाएंगे। देखिए ये मेरा मोबाइल का सारे फोल्डर्स है, ये मैंने वहाँ पे स्टॉप कर दिया है अपना जो भी प्रोसेस था। और यहाँ पे मैं रिफ़्रेश करता हूँ, रिफ़्रेश करते ही यहाँ पे एरर का एक पॉपअप ओपन हो जाएगा और हमारा जो भी फोल्डर इसमें दिख रहा था वो नहीं दिखेगा। ठीक है, अगर आप किसी और के पीसी में चालू करते हो कुछ फाइल ट्रांसफ़र करने के लिए और भूल जाते हो तो अपने मोबाइल से स्टॉप करके वो सारे डेटा वहाँ से बंद कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद वापस से हम लोग अपना होम स्क्रीन खोल लेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों को शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही आपको लर्निंग्स वीडियो टेक के रिलेटेड आते रहेंगे।